विपक्ष को पाकिस्तान में विपक्ष को ये शक है कि आज वोटिंग हो पाईगी विपक्ष को इस बात पर शक है कि आज भी वोटिंग शायद वहाँ पर न हो पाए सुप्रीम कोड की तरफ से साफ साफ निर्देश दिये गए National Assembly जो अधनान भी बता रहे हैं कि तीन तारीख का जो सूरत है हाल है उसे वहाँ पर बहाल किया जाए और उसके हिसाब से तो आज रात 12 बजे तक से पहले पहले वहाँ पर हो जानी चाहिए वोटिंग किसी भी हालत में लेकिन क्या वोटिंग लटकाने के पक्ष में है इमरान खान ये बात पाकिस्तान में जो विपक्षी पार्टियां हैं वो अपनी तरफ से कर रही हैं और अगर ऐसा होता है तो क्या होगा अब तक संसद नहीं पहुँचे हैं इमरान खान शाहम एबूद कुरेशी उनकी ही बहब पर बोल रहे थे आज इम्रान खान उस समय भी नहीं पहुंचे थे अब एक बज़े का समय दिया गया था कि दोबारा करवाई शुरू होगी लेकिन वो अभी भी नहीं पहुंचे है सुप्रीम कोर्ट ने आज ही वोटिंग कराने के लिए कहा है पाकिस्तान की नाशनल असेंबली में लेकिन ये इंडिकेशन्स आ रहे हैं कि इमरान खान वोटिंग लटकाने के पक्ष में है